हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम सीखने वाले हैं anticholinergic agents के बारे में। इससे पहले वाले वीडियो में हमने cholinergic agents के बारे में पढ़ा था, अब सीधा उसका ऑपोजिट anticholinergic agents के बारे में पढ़ेंगे। ओके, सो इसको cholinergic receptor blockers भी बोलेंगे क्योंकि ये कोलिनर्जिक एजेंट का सीधा ऑपोजिट होता है, ठीक है ना। तो जो anticholinergic agents होते हैं वो ब्लॉक करते हैं the action of cholinergic drugs. Cholinergic drugs का कोई भी एक्शन होगा उसको ये क्या करेगा, anticholinergic agents उसको ब्लॉक कर देगा, ठीक है ना, simple. <clears throat> Various anticholinergic agents are shown. तो कुछ anticholinergic agents होते हैं जैसे कि Antimuscarinic agents और antinicotinic agents, ठीक है ना। <clears throat> जैसे कि हमने कोलिनर्जिक एजेंट में पढ़ा था कि जो कोलिनर्जिक, अ, ड्रग्स है वो मस्कैरिनिक रिसेप्टर से बाइंड हो जाते हैं और निकोटिनिक रिसेप्टर से बाइंड हो जाते हैं। वैसे ही देखो यहां भी है anticholinergic agents, anti muscarinic agent और एंटी निकोटिनिक एजेंट से बाइंड होता है, ठीक है ना। और anticholinergic sorry anti nicotinic agents के दो पार्ट्स होते हैं, एक गैंग्लियोनिक ब्लॉकर्स, एक न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकर्स, ठीक है, ये याद रखना है। Anticholinergic agents में एंटी मस्कैरिनिक एजेंट होता है, एंटी निकोटिनिक एजेंट होता है। एंटी निकोटिनिक एजेंट फिर दो पार्ट में डिवाइड होता है, गैंग्लियोनिक ब्लॉकर्स और न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकर्स, ठीक है, समझ गए, क्लियर। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब बात करते हैं Antimuscarinic agents का, ठीक है ना। तो these drugs block muscarinic receptor, simple muscarinic agent है, उसके आगे क्या लग गया, एंटी लग गया, मतलब वो ब्लॉक करेगा मस्कैरिनिक रिसेप्टर को, ठीक है। तो these drugs block muscarinic receptors, ठीक है। Hence prevent acetylcholine on heart, CNS, smooth muscles और एक्सोक्राइन ग्लैंड। देखो <clears throat> पहले क्या हो रहा था, एसिटाइल कोलिन इस हार्ट पे जाके एक्ट कर रहा था, सीएनएस पे एक्ट कर रहा था, स्मूथ मसल्स पे एक्ट कर रहा था, क्योंकि हार्ट, सीएनएस और स्मूथ मसल्स में क्या क्या था, मस्कैरिनिक रिसेप्टर था ना, याद आया, भूल गए। एम टू रिसेप्टर था हार्ट में, स्मूथ मसल्स में एम थ्री रिसेप्टर था, एक्सोक्राइन में एम थ्री रिसेप्टर था। तो ये सारे रिसेप्टर्स हमारे हार्ट में, सीएनएस में, स्मूथ मसल्स में प्रेजेंट थे और एसिटाइल कोलिन वहां जाके, अ, जुड़ के अपना एक्शन करता था। बट क्या हो रहा है यहाँ पे, जो Antimuscarinic agents जो होते हैं वो उसको ब्लॉक कर देते हैं, प्रिवेंट कर देते हैं, मिलने ही नहीं देते, जुड़ने ही नहीं देते। म-, उसने मस्कैरिनिक रिसेप्टर्स को ही ब्लॉक कर दिया, तो एसिटाइल कोलिन कैसे आके जुड़ेगा उस पर, नहीं जुड़ेगा ना। तो <clears throat> कुछ Antimuscarinic agents होते हैं जैसे कि atropine और स्कोपोलामाइन, ठीक है। तो atropine और स्कोपोलामाइन हमारा जो है वो Antimuscarinic agents है, याद रखना आप, एमसीक्यू पूछता है, ठीक है। <clears throat> मतलब नेचुरल एल्कलॉइड्स है उसके बहुत सारे ब्रांचेस, उसके बहुत सारे डेरिवेटिव्स बने हुए हैं, ठीक है ना। <clears throat> और atropine derivative use in peptic ulcers में भी यूज होता है, कौन से, जैसे पिरेनजिपाइन और टेलेंजिपाइन, ठीक है। फिर atropine derivative use in pre anaesthetic agent के फॉर्म में भी यूज करते हैं, जैसे ग्लाइकोपायरोलेट, ठीक है। Atropine derivative use in parkinsonism, parkinsonism में भी यूज होता है, जैसे बेंजहेक्सॉल। <clears throat> तो ये सारे ड्रग्स आपको याद रखने हैं, कभी-कभी एमसीक्यूज पूछ लिया जाता है, और फॉर अ नॉलेज ऑल्सो कि नेचुरल एल्कलॉइड्स हमारे कौन से और सेमी सिंथेटिक वाले Antimuscarinic agents कौन-कौन से हैं, ठीक है, ये आप नोट कर सकते हो। <clears throat> अब देखो वन बाय वन पढ़ते हैं, पहले पहले atropine के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। Atropine it is a prototype drug, मैंने बताया था ना ये प्रोटोटाइप ड्रग है, इसके बहुत सारे वेरिएंट है, मतलब अलग-अलग तरीके के डेरिवेटिव्स निकले हुए हैं, ठीक है। मेन है ये atropine, उसके बहुत सारे डेरिवेटिव्स हैं। And chief alkaloids of belladonna से निकाला गया है इसको, and it is a tertiary amine. Tertiary amine का एक फायदा है कि जल्दी टिश्यू में पेनिट्रेट कर जाता है, ठीक है ना। atropine ऐसे वाले फॉर्म में आता है, इंजेक्शन फॉर्म्स में आता है ये, atropine सल्फेट इंजेक्शंस के नाम से आता है ये। <clears throat> अब pharmacological actions of atropine, atropine का कैसे एक्शन है सेम समझते हैं। सीएनएस पे कैसे एक्ट करता है, सीएनएस पे ये माइल्ड एक्शन होता है इसका, तो atropine has a mild CNS stimulant effects होता है। इट प्रोड्यूसेस एंटी पार्किंसनिज्म में यूज होता है, anti parkinsonian effects by reducing cholinergic over reactivity in basal ganglia. देखो आपने पार्किंसनिज्म पढ़ा है, उसमें क्या होता है, मसील, मसल फटीक हो जाता है, पेशेंट को ट्रिमोर होने लगता है, मतलब जो भी ऑर्गन्स होते हैं जिसमें जो नर्व से इन्वॉल्व होते हैं, जैसे हमारे लेग्स हो गए, हैंड्स हो गया, उसमें नर्व्स जाते हैं तो ट्रिमोर होने लगता है उसमें, ठीक है। ओल्ड एज में ज़्यादा देखा गया। तो उनमें क्या होता है ना, कोलिनर्जिक ओवर एक्टिविटी हो जाता है, कोलिनर्जिक की मात्रा बहुत बढ़ जाती है बेसल गैंग्लिया में, जिसकी वजह से ये सब प्रॉब्लम्स आती है। तो ये क्या करता है, <clears throat> ये एंटी पार्किंसोनियन मतलब उसका ऑपोजिट एक्शन करता है, ठीक है। तो पार्किंसंस डिजीज आपने पढ़ा है पहले भी, it is a progressive disorder that affects the nervous system and the parts of body controlled by the nerves, ठीक है। वो बॉडी जो कि नर्व से इन्वॉल्व होता है या फिर नर्वस सिस्टम से अफेक्ट होता है, उसका ये अगर उसमें कोई प्रॉब्लम आया तो हमारा ये जो atropine है वो हेल्प करता है, ठीक है ना।
जैसे देखो मैंने बताया था ओल्ड एज में जैसे हैंड हो गया, ट्रिमोर होने लगते हैं, शेक होने लगते हैं, ठीक है, जो भी नर्वस सिस्टम से इन्वॉल्व होंगे, बैठ नहीं पाता बंदा, तो मतलब उस कंडीशन में हम लोग atropine का यूज करते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो हम लोग पार्किंसंस डिजीज में हम लोग atropine का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब देखो ये क्या करता है, it suppress the vestibular disturbances, जो हमारे बॉडी का जो एक बैलेंस uh, रहता है, वेस्टिबुलर, वेस्टिबुलर बैलेंस रहता है, वो डिस्टर्ब हो जाता है इन सब पेशेंट में, तो ये क्या करता है, उसको सप्रेस करता है, कम करता है। Produces anti motion sickness effect भी करता है इसमें, बट अगर आप लार्जर डोजेस दोगे तो वो क्या करेगा, एक्साइटमेंट करेगा, रेस्टलेसनेस होगा, हेलुसिनेशन हो जाएगा, मेडुलरी कभी-कभी पैरालिसिस हो जाता है, कभी-कभी पेशेंट कोमा में भी चला जाता है और डेथ भी हो जाती है, ठीक है ना। अब सीवीएस सेंट्रल वैस्कुलर सिस्टम में कैसे आ, काम करेगा, सॉरी कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम में। सो एट लो डोजेस पे atropine कॉजेज इनिशियल ब्रेडिकार्डिया, ठीक है। देखो लो डोज अगर देते हो atropine का तो हार्ट रेट कम होने लग जाएगा पहले। क्यों हो रहा है? क्योंकि blockade of pre synaptic muscarinic auto receptors जो एम वन है वो ब्लॉक हो रहा है ऑन वेगल नर्व एंडिंग, इस वजह से ब्रेडिकार्डिया हो रहा है। अगर आप थेरेपेटिक डोज दे रहे हो, ठीक है, तो टेकिकार्डिया हो जाएगा, हार्ट रेट बढ़ जाएगा। तो वो डोजेस पे डिपेंड हो रहा है कि आप कम दे रहे हो ज्यादा दे रहे हो। तो अगर आप थेरेपेटिक डोजेस दोगे तो टेकिकार्डिया ही होना हो जाएगा उसमें। क्यों टेकिकार्डिया होगा? क्योंकि वो एम टू को ब्लॉक कर रहा है, हार्ट में एम टू रिसेप्टर होता है उसको ब्लॉक कर रहा है, इस जिस वजह से हार्ट रेट बढ़ रहा है। <clears throat> अगर आप लो डोज दे रहे थे तो यहाँ पे क्या हो रहा था, ब्रेडिकार्डिया हो रहा था। तो ये सब चीज ध्यान रखना है। ये एवी कंडक्शंस को भी बढ़ाता है, बट अगर आपने हायर डोज दे दिया, मान लो अगर हायर डोज दे दिया तो फ्लशिंग ऑफ द फेस होगा और हाइपोटेंशन की कंडीशंस पैदा होगी इसमें, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, लो डोज देना है कि थेरेपेटिक डोज या हाई डोज पे कैसा कैसा इफेक्ट करेगा, ठीक है। <coughs> सॉरी, अब ग्लैंड्स पे कैसे इफेक्ट करता है ये, तो all secretions under cholinergic influences are reduced due to blockade of M three receptors. देखो आपको पता है कि जो कॉलिनर्जिक जो होता है वो सिक्रीशंस में इफेक्ट करता था, वो सिक्रीशन करता था, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, atropine के देने से सिक्रीशन कम हो रहा है। तो जितने यहाँ पे क्या बोल रहा है, all secretions under cholinergic influences are reduced due to blockade of M three receptor, क्योंकि atropine क्या कर रहा है, मस्करिनिक रिसेप्टर को ब्लॉक ही तो कर रहा है, तो एम थ्री रिसेप्टर को ब्लॉक कर रहा है तो सिक्रीशंस नहीं होंगे। तो sweat gland, salivary, nasal, throat, bronchial agent, bronchial, gastric सब इफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बट मिल्क और बाइल इज नॉट अफेक्टेड, ठीक है ना। तो मिल्क और बाइल इफेक्ट नहीं होता, बाकी सारे इफेक्ट हो जाते हैं।
इसमें से स्किन और म्यूकस मेम्ब्रेन भी ड्राई हो जाता है, क्योंकि जब सिक्रीशन होगा ही नहीं तो स्किन तो ड्राई होगी ही होगी। <clears throat> तो ऐसे इफेक्ट करता है atropine. उसके बाद आई पे कैसे इफेक्ट करता है ये देखना है। तो atropine ऑन टॉपिकल एडमिनिस्ट्रेशन अगर कर, करते हैं आईज पे तो वो क्या करता है, पैरालिसिस कर देता है कंस्ट्रिक्टर प्यूपिल का, जिसकी वजह से पैसिव माइड्रियासिस हो जाता है। देखो पहले तो ये समझो कि कैसे होता है, मतलब आपका ये आई का स्ट्रक्चर पहले समझो। जैसे ये प्यूपिल है, प्यूपिल के चारों ओर पहले कंस्ट्रिक्टर मसल्स होता है, आप देख रहे हो ये ये जो देख रहे हो कंस्ट्रिक्टर मसल्स है साइड में, और उसके बाहर जो है वो है रेडियल मसल जो कि डायलेटर मसल्स बोलते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो अब यहाँ क्या हो रहा है, अगर आपका कंस्ट्रिक्टर, ये जो कंस्ट्रिक्टर मसल्स है ये अंदर वाला, अगर ये कंस्ट्रिक्टर मसल्स अगर पैरालिसिस हो गया तो उससे क्या होगा, तो उससे पैसिव माइड्रियासिस होगा, मतलब प्यूपिल एनलार्ज हो जाएगा, क्योंकि आपका डायलेटर मसल्स तो नहीं आ, आ, कुछ हुआ है ना, आपका सिर्फ कंस्ट्रिक्टर मसल्स हुआ। तो कंस्ट्रिक्टर मसल्स अगर मान लो पैरालाइज हो गया तो डायलेटर मसल्स जो बाहर के हैं वो तो ओपन होंगे होंगे, तो जिसकी वजह से माइड्रियासिस की कंडीशंस हो जाएगी, मतलब pupil of the eye enlarge हो जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> अब देखो atropine से दूसरा क्या होता है, पैरालिसिस ऑफ सिलियरी मसल्स भी हो जाता है। अब सिलियरी मसल्स देखो, समझो यहाँ पे डायग्राम, ये लेंस है आपका, जब सिलियरी मसल्स रिलैक्स स्टेट में होता है तो लेंस फ्लैट रहता है। अगर सिलियरी मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होता है तो लेंस जो होता है वो राउंड हो जाता है और छोटा हो जाता है। तो अगर सिलियरी मसल्स का पैरालिसिस हो गया तो वो तो छोटा हो जाएगा ना, तो एकोमोडेशन जो दिखने का जो विजन है वो कम हो जाएगा। तो सिंपल सी बात ये समझाने वाली बात यहाँ पे ये है कि सिलियरी मसल्स का अगर पैरालिसिस होता है तो लॉस ऑफ एकोमोडेशन हो जाएगा, जो साइक्लोप्लीजिया की कंडीशन होती है वो हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमें ये याद रखना है कि atropine आई में क्या क्या कर रहा है, तो वो पैरालिसिस ऑफ कंस्ट्रक्टर प्यूपिल करेगा जिसकी वजह से पैसिव माइड्रियासिस हो जाएगा, या फिर पैरालिसिस ऑफ सिलियरी मसल्स करेगा तो साइक्लोप्लीजिया की कंडीशंस हो जाएंगी, ठीक है ना। <clears throat> अब देखो अब स्मूथ मसल्स में कैसे काम करेगा, तो स्मूथ मसल्स में जीआईटी पे atropine decrease the tone and mobility of the gut. याद रखना atropine क्या कर रहा है, टोन को डिक्रीज कर रहा है, गट मोबिलिटी नहीं हो रहा, तो इसकी वजह से क्या होगा, कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन हो जाएगी, है ना। मोबिलिटी नहीं हो रहा है तो आप क्या क्या होगा, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा ना जीआईटी में। और it also relaxes the smooth muscles of gall bladder. Gall bladder को ये रिलैक्स कर रहा है, देखो गॉल ब्लैडर को रिलैक्स कर रहा है, बट जो जीआईटी ट्रैक है उसके टोन को डिक्रीज कर रहा है, मोबिलिटी को डिक्रीज कर रहा है, कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन बना रहा है, ठीक है। यूरिनरी ब्लैडर पे कैसे काम करता है? <clears throat> तो यूरिनरी ब्लैडर पे atropine relaxes detrusor muscles of the bladder, मतलब जो डिट्रूसर मसल्स पहले हमने पढ़ा था कंस्ट्रक्शन करके पेशाब बाहर निकलता था, यूरिन बाहर निकलता था, पर यहाँ atropine उल्टा कर रहा है, डिट्रूसर मसल्स को ब्लॉक कर रहा है, रिलैक्स मतलब रिलैक्स कर रहा है उसको, जिसकी वजह से tone of the trigone increase हो जा रहा है और यूरिन वहीं पे रह जा रहा है, यूरिन रिटेंशन हो जा रहा है वहीं पे, ठीक है ना। ब्रोंकाई पे कैसे इफेक्ट करता है देखो, atropine relaxes bronchial smooth muscles, smooth muscles को वो रिलैक्स कर रहा है, जिसकी वजह से जैसे ही मसल्स रिलैक्स हो जाएंगे तो वो सिक्रीशन कम करेंगे ना, तो सिक्रीशन यहाँ पे रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे एक्ट करता है। देखो जैसे ये डिट्रूसर मसल्स है, डिट्रूसर मसल्स कौन, ये जो डिट्रूसर मसल्स देख रहे हो ये कॉन्ट्रैक्ट होता है और ट्राइगोन रिलैक्स होके यूरिन बाहर निकलता है, बट यहाँ पे उल्टा होता है, ये ट्राई डिट्रूसर मसल्स को रिलैक्स कर देता है तो यूरिन यहीं रिटेन हो जाता है, ठीक है। मैं वही समझाने की कोशिश कर रहा था आपको। <clears throat> तो I hope guys आप समझ गए होंगे anticholinergic agents के बारे में। और कुछ अगर इसमें से डाउट है तो मुझे कमेंट करो, मैं उस अकॉर्डिंग आपको समझाने की कोशिश करूंगा। और जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ प्लीज़ जाके सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ऐसे ही पढ़िए, एक दूसरे को शेयर कीजिए and press the bell icon so that you will get earlier notification, और एक तरफ से पढ़ते चलिए। Okay, thank you so much.